नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ pregnancy में मखाना खाने के फ़ायदों के बारे में। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। गर्भावस्था के दौरान महिलाओं को विभिन्न सावधानियों की ज़रूरत होती है, फिर चाहे वह उनकी दिनचर्या से संबंधित हो या उनके खान-पान से। माँ की सूझबूझ से ही जच्चा और बच्चा दोनों को ही सुरक्षित रखा जा सकता है। आज हम आपको कुछ ऐसे खाद्य पदार्थों के बारे में बता रहे हैं जिसे अगर सीमित मात्रा में खाया जाए तो वह गर्भवती महिला के लिए लाभदायक साबित हो सकता है। यहाँ हम बात कर रहे हैं मखानों की। गर्भावस्था में मखाना खाना सुरक्षित है क्योंकि मखाने में ऐसे कई लाभदायक पोषक तत्व पाए जाते हैं जो गर्भावस्था की कई समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। एक वैज्ञानिक अध्ययन में माना गया है कि कैल्शियम, प्रोटीन, फैट और आयरन जैसे पोषक तत्व मां के स्वास्थ्य और शिशु के विकास में सहायक होते हैं। अब फ्रेंड्स, जानते हैं गर्भावस्था के दौरान मखाने खाने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। पहला फ़ायदा है अनिद्रा में सहायक। गर्भावस्था में मखाने का सेवन करने से अनिद्रा की समस्या से भी आराम मिल सकता है। मखाने के में किडनी और हृदय स्वास्थ्य के लिए जो लाभकारी गुण पाए जाते हैं, साथ ही मखाने का सेवन बेचैनी, घबराहट और अनिद्रा की समस्या को भी दूर रखता है। दूसरा फ़ायदा है आयरन से भरपूर। बच्चा जब गर्भ में पल रहा होता है तो उसके विकास के लिए आयरन की आवश्यकता होती है। मखाने में आयरन की भरपूर मात्रा पाई जाती है जो गर्भ में शिशु के विकास में सहायक होती है। अब बात करते हैं अगले फ़ायदे के बारे में, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में। मखाने के सेवन से pregnancy के दौरान अचानक बढ़ने वाले ब्लड प्रेशर के खतरे को कम किया जा सकता है। मखाने में कैल्शियम की मात्रा पाई जाती है। डॉक्टर का मानना है कि कैल्शियम की पूर्ति से pregnancy के दौरान अचानक बढ़ने वाले ब्लड प्रेशर को कंट्रोल किया जा सकता है। अगला फ़ायदा है गर्भ में शिशु की हड्डियों के लिए। गर्भ में पल रहे शिशु की हड्डियों को मजबूती और दांतों के विकास के लिए विटामिन डी का सेवन आवश्यक है, जो मखानों में पाया जाता है। इसलिए गर्भावस्था महिला को मखाना जरूर खाने चाहिए। अगला फ़ायदा है शुगर कंट्रोल करने में। गर्भावस्था के दौरान शुगर कंट्रोल करने के लिए भी मखाने के लाभ देखे जा सकते हैं। एक वैज्ञानिक मान्यता के अनुसार यह कहा गया है कि गर्भावस्था में कम शुगर वाले खाद्य पदार्थ का सेवन करना चाहिए और मखाने में शुगर की मात्रा नहीं पाई जाती है।
अगला फ़ायदा है एनीमिया के खतरे से बचाता है। मखाने का सेवन गर्भावस्था के दौरान शरीर में रेड ब्लड सेल्स की कमी नहीं होने देता, क्योंकि मखाने का सेवन आयरन की पूर्ति करता है। आयरन की पूर्ति से गर्भवती माँ के शरीर में रेड ब्लड सेल्स के स्तर को संतुलित किया जा सकता है। अगला फ़ायदा है शिशु के अंगों के विकास में। गर्भावस्था में मखाने के सेवन से गर्भवती महिला के शरीर में विटामिन ए की पूर्ति होती है। एक वैज्ञानिक शोध के अनुसार गर्भावस्था में विटामिन ए की पर्याप्त मात्रा लेने से शिशु के आँख, कान और रीढ़ की हड्डी के विकास में सहायता मिलती है। सो फ्रेंड्स, यह थे मखाने खाने के फ़ायदे। अब बात करते हैं कि एक दिन में कितने मखाना खाना चाहिए। मखाने का सेवन एक निश्चित मात्रा में ही किया जाना चाहिए। एक दिन में दो से तीन मुट्ठी मखाने का सेवन कर सकते हैं, जो कि लगभग 25 ग्राम के आसपास हो सकता है। तो देखा फ्रेंड्स, आपने यही थे कुछ ऐसे फ़ायदे। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you friends, मिलते हैं अब अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।